प्रेज the Lord. बोलो यीशु मसीह की जय। मेरे मसीह में मेरे प्रिय भाई बहनों, मैं एक और इस नए वीडियो में, इस चैनल में आप सबको बहुत खुशी के साथ स्वागत करता हूँ। आप सबका स्वागत है। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ एक सुंदर अवसर के लिए जो हमें प्रदान हुआ परमेश्वर की ओर से कि मैं प्रभु का वचन इस चैनल के द्वारा आप तक मैं पहुँचा सकूँ। मैं इसमें बहुत खुश हूँ। आप लगातार मेरे लिए, मेरे परिवार के लिए, मेरी सेवकाई के लिए प्रार्थना कीजिएगा। प्रभु और भी हमें इस्तेमाल करे ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रभु का वचन आप तक इस चैनल के माध्यम से पहुँचा सके। तो आप में अगर कोई नए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस प्रेस कर लीजिएगा, तो जब हम नया वीडियो डालेंगे आप तक नोटिफिकेशन पहुंचेगा। और हो सके तो अपने फ्रेंड्स को भी आप शेयर कर सकते हैं। सो बिना समय गवाए हम प्रभु के वचन की ओर चलते हैं। निकाल लीजिए लूका उसका पाँच अध्याय चार छः चार पाँच छः और सात वचन। Luke chapter five verse four to seven. जब वह बातें कर चुका तो शमौन से कहा, गहरे में ले चल और मछलियां पकड़ने के लिए अपने जाल बिछा, अपने जाल डालो। शमौन ने उसको उत्तर दिया, हे स्वामी, हमने सारी रात मेहनत की और कुछ न पकड़ा, तो भी तेरे कहने से जाल डालूंगा। हालेलुया। जब उन्होंने ऐसा किया तो बहुत मछलियां घेर लाए और उसके जाल फटने लगे और उनके जाल फटने लगे। इस पर उन्होंने अपने साथियों को जो दूसरी नाव पर थे संकेत किया कि आकर हमारी सहायता करो। और उन्होंने आकर दोनों नाव दोनों नावें यहाँ तक भर ली कि वे डूबने लगी। हालेलुया। कितनी कितना सुंदर है ना वचन, सुनने के लिए, पढ़ने के लिए इतना आनंद आता है। ये सब चमत्कार कैसे हुआ? यीशु मसीह के कहने से। आमीन। पूरी रात पतरस कह रहे हैं, जब जब यीशु मसीह उनको कह रहे हैं कि गहरे में ले चल और मछलियां पकड़ने के लिए अपने जाल डालो, शमौन ने उत्तर दिया, उत, उ, उत्तर दिया। देखिए कैसे शमौन क्या बता रहा है, हे स्वामी, हमने सारी रात मेहनत की और कुछ न पकड़ा। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत गौर करने की बात है। सारी रात मेहनत किया और कुछ न पकड़ा। और आगे देखिए क्या लिखा है, तो भी बट तो भी तेरे कहने से जाल डालूँगा। हालेलुया। वहाँ परमेश्वर का आदर कर रहा है, परमेश्वर का बात मान, मान रहा है। और देखिए, तो भी तेरे, तो भी, आ, तेरे कहने से जाल डालूँगा। जब उन्होंने ऐसा किया, जब प्रभु का बात मानकर वहाँ पर जाल डाला, तो बहुत मछलियाँ घेर लाए और, और उनके जाल फटने लगे। उन्होंने दूसरों को, दूसरे ज-, नाव वालों को इशारा किया, वो भी आए, जाल पूरा पूरा दोनों नाव भर लिया और उनका नाव डूबने लगे। इतना आशीष प्रभु उनको दिया। प्रभु के एक कहने से उनका जाल भर गया, उनका नाव भर गया, जिसके लिए पूरी रात रात कोशिश किया, एक भी ना पकड़ा था। यीशु मसीह के एक एक बात कहने से उनको मछलियाँ बहुत सारी मिली। मेरे प्रियो, यहाँ पर हमें गौर करने की बात है। देखिए, हम अपने ताकत से, अपने बल बुद्धि से कितना भी कोशिश क्यों ना कर लें, हम जीवन में सफल नहीं हो सकते हैं। अगर हम जीवन में कामयाब होना है, सफल होना है, जो काम हम कर रहे हैं उसमें, आ, बरकत पाना है, उसमें हम ऊ-, ऊँचा में आना है, तो हमें यीशु की बात की ज़रूरत है। हमारे जीवन के लिए, हमारे परिवार के लिए यीशु का कहना, यीशु का एक बात का ज़रूरत है। वो प्रभु का वचन है। प्रभु वचन के द्वारा हमारे साथ बात करता है। इसीलिए जब आप चर्च जाते, गौर से वचन सुनिए। जब पास्टर आपके घर पे आते हैं, गौर से वचन सुनिए। और जब आप बाइबल पढ़ते हैं, गौर करके यीशु आपसे क्या कह रहे हैं उसको सुनना है। जो काम आप कर रहे हैं उसके विषय में प्रार्थना कीजिए, वचन पढ़िए। प्रभु वचन के द्वारा कहीं ना कहीं आपसे बात करेंगे और उस बात को आप मानकर प्रभु के वचन के अनुसार आप करेंगे तो आपके काम में आप कामयाब होंगे, जय पाएँगे, बरकत पाएँगे और अब प्रभु आपको ऊँचा ही करता जाएगा। मेरे प्रियो, अपने कोशिश में, कोशिश से कुछ नहीं करना, आ, कुछ नहीं, कुछ फायदा नहीं है। इसलिए प्रभु का बात को मानना ही हमारे लिए भला है और वो हमें और भी ऊँचा ले जाएगा। देख, जैसे पतरस ने कहा, तो भी तेरे कहने से मैं जाल डालता हूँ, और उन्होंने आशीष पाई। वैसे हम यीशु का कहना मानना है। अपने ज्ञान बुद्धि से कितना भी कोशिश कर ले, कुछ नहीं होगा। यीशु का एक बात मानेंगे, यीशु का कहना मानेंगे, वचन के, वचन को मानेंगे, वचन के अनुसार करेंगे, हमारे काम में हम जय पा सकते हैं। प्रभु इस वचन के द्वारा आप सबको बहुत ऐसे आशीष करे। यही एक रहस्य है हम जीवन में कामयाब होने के लिए, ऊँचे, ऊँचे में आने के लिए, सफल होने के लिए, जय पाने के लिए। यही एक रहस्य है मसीह लोगों के लिए, प्रभु के वचन के अनुसार चलना, यीशु आपके लिए क्या कह रहे हैं उसको मान के चलना, तब आप जीवन में जय पा सकते हैं। प्रभु आपको आशीष करे। स्वर्गीय पिता, धन्यवाद करते हैं प्रभु जी, इस वचन के द्वारा आप हमसे बातें की। प्रभु जी हमें सहायता कर, हम हमारी कोशिशों पर नहीं, हमारे प्रयत्न पर नहीं, बल्कि हम आपका कहना मानने के लिए ऐसा मन हमें दे। पतरस को जैसा तूने आपका बात मानने का मन दिया, वैसे हमें भी सहायता करके हम भी आपका बात मान कर चले, ताकि हम हमारे कामों में, हमारे जीवन में, परिवार में जय पा सके, आशीष पा सके। सारी महिमा आपको देते हैं जो मेरे साथ प्रार्थना करें। इन सभी मेरे भाई बहनों को इस वचन के अनुसार आ, चलने के लिए सहायता कर, इन वचनों से उनको आशीष कर, यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। प्रभु आप सबों को बहुत ऐसे आशीष करे। God bless you.